नमस्कार जी दोस्तों तो आप यह मोटर देख रहे हैं यह 10 HP की मोटर है 1440 RPM है और आटे की क्वालिटी देखिए बहुत सुपर आटे की क्वालिटी है देखो बहुत अच्छी आटे की क्वालिटी है यह समय है और देखो आटे की क्वालिटी बहुत अच्छी है बहुत बारी काटा एकदम बिल्कुली और गल्ला भी इनके पास काफी अच्छा है गल्ला तो आप देखी रहे होंगों कितना अच्छा गल्ला है इसका अच्छा है तो इस दस एच्छी की मोटर नौसो साथ इसका रपीम है सॉरी सॉरी चौटर सुचारी सार्पीम है इनके और इस पर पांच इंची की पुली लगी हुई है अच्छी है 24 इंची की है और देखो गल्ला तो आप देखी रहों कितना बैस्ट गल्ला चला है यह करीब अभी दो कुंटल परचास किलों के दो कुंटल चारीस किलों के आसपस निकाल लगी है और अभी जो है गयों हमें थोड़ी नमी जादा इसलिए और ज्यादा भी निकालेगी गल्ला यह बर्सात का सीजना तो साइदे नमी तो गयों में आई जाती है फिर भी गल्ला बहुत अच्छा निकाल लिए यह कि आज ही इसकी टगाई की है और यह साबू का यह अपना पत्थर जो है इसका इसाबू का है जोदपुर का साबू का पत्थर जोदपुर का बिलेक एमरी में है अनि काला पत्थर है यह मॉटर पहले इस पर दस सेच भी थी वह थोड़ी हल्की थी हल्का तार था उसमें तो पर्फॉमंस एक कुंटल बीस किलों एक कुंटल थी स्कुन कर ले थी आटा देखिए बहुत ही अच्छा आटा है एक्दम इसका गल्ला देखिए चुक हें अब्यार कि तथी और आटे कि क्वालटी में देखा दूँ आपको कि दिन अच्छा एक्दम वारी44 lap एकदम वारी काटा है थोड़े ग्याहूं में नमी है इसलिए थोड़ा सा मोटा सा लग रहा है वैसे वारी काटा है एकदम गल्ला भी बहुत अच्छा चलना है बारा इंची की इसमें पुली लगी हुए नीचे यह और यहां लेकर किया हूं सुका कर लेके आएं दो रुपए किलो पिसाई तो भाई ने दो रुपए किलो पिसाई कर लखी है हैं और लिखा है किया हूं सुका लेकर आएं तो इसमें आपको बताया था कि पहले इस पर दस सब्सक्राइब और इसमें करीबन दस से ग्यारा के लुट तार है इसमें और बहुत अच्छी बर्क कर रही है कि भाई के पास गल्ला भी बहुत अच्छा है तो भाई ने काफी कमेट किये थे तो आज हम भाई की चक्खी पर गई थे तो काफी रुकाइस टारिंद भाई चक्खी को देख लो मारी देखिए तो आज उनकी मॉटर चैंज कराई है तो आज बहुत अच्छे खोसे हैं वो देख लो दूसरा कट्टा भी डाल दिया है कि अच्छे अच्छे की चक्खी कर लातों बहुत ही सुपर चला है इसका कट्टा दूसरा डाल दिया है कि अग्याओ कि आटे की क्वालिटी बहुत सुपर है देवा आपर एक एकदम बारी काटा है इस साबू का पत्थर है इसका साबू अगर किसी भाई को चक्खी से लेटर कुछ जानकारी चाहिए तो मैंने नमबर डिस्क्रिप्शन में दे दिया है उस पर वाट्स अप कर सकते हैं मैं वाट्स अप का रेप्लाई अब से दूगा थैंक्यू